हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। स्वागत है आप लोगों का मेरे ब्लॉग में। और सुबह सुबह बस मैं अपने कामों में लग गई हूँ। मशीन लगा ली मैंने और सारे बैग मैंने खाली कर दिए। मुक्तेश्वर जो सामान लेके गए थे ना हम, तो वो सारे कपड़े मैंने अलग अलग करके निकाल दिए और जो यूज में नहीं आए ना वहाँ पे कपड़े जो धुले हुए थे और प्रेस भी हो चुकी थी, पर आते आते ना ये सारे कपड़े ऐसे ही हो गए। तो मैंने जो कपड़े साफ़ आए ना, जो यूज नहीं हुए, तो उनको फोल्ड करके अलमारी में लगा दूँगी और जो सारे गंदे कपड़े हैं ना, दो बैग भर के निकले हैं, वो मैं धोने के लिए डाल दूँगी। और ना आज इतनी सफाई करनी है क्योंकि चार दिन में मैं आई हूँ ना, तो घर की हालत इतनी ख़राब हो रही है। आप लोगों को दिखाती हूँ मैं, देखिए पूरे में रेत मिट्टी सारे में धूल इतनी ज़्यादा हो गई थी कि बस पूछो मत, पता नहीं कितने दिन से ये घर बंद है, ऐसे लग रहा था चार दिन में ही ऐसी हालत हो गई। जबकि मैं अच्छे से साफ़ सफाई अपने घर की पूरी क्लीनिंग करके गई थी और बर्तन वगैरह भी नहीं छोड़ के गई थी क्योंकि मैंने सोचा चार दिन तक पड़े रहेंगे। तो कहीं भी जाती हूँ ना मैं तो कपड़ों का, बर्तनों का, इन सब चीज़ों का ध्यान रखती हूँ कि मतलब आने के बाद मुझे कुछ भी ना करना पड़े। लेकिन कहीं घूमने जाते हैं या फिर हम कहीं रुकने के लिए जाते हैं ना एक दो दिन, तो कपड़े वापस आते ही आते हैं जो कि धुलने के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। तो बस मैंने मशीन लगा दी, किचन भी क्लीन कर रही हूँ और नाश्ता वगैरह सबका बनाना है अभी। तो उससे पहले बस सुबह सुबह मैंने सोचा सारा काम आके निपटा दूँ। और रात को ही हम लोग आए हैं मुक्तेश्वर से, तो आज रात को ही आए थे हम, आ गए थे ग्यारह बजे के आसपास। आते ही बस सारे जने सो गए, खाना वाना कुछ भी नहीं खाया क्योंकि रास्ते में करके आए थे खाना, खाना पीना सब करके आए थे, तो इसलिए फिर आते ही सो गए। और थके हुए भी थे ना, नींद इतनी ज़्यादा आ रही थी कि बस पूछो मत। तो इसीलिए बस सबसे पहले मैं ही उठी थी सुबह। मैंने सोचा सबसे पहले मैं अपनी साफ़ सफाई कर लूँ क्योंकि घर ना बहुत ज़्यादा गंदा हो रहा था, इतनी रेत मट्टी सारे में हो रही थी। और सारा घर मैंने आके संभाला अच्छे से, बैग वगैरह सब खाली कर दिए और जो कपड़े धुलने के वो मशीन में डाल दिए, मशीन भी मैंने लगाई हुई है साथ के साथ। और देखिए कूड़ा कितना निकला है, कितना सारा मैंने झाड़ू लगा के अच्छे से आज मैंने पूरे घर की साफ़ सफाई अच्छे से करके उसके बाद झाड़ू लगाई है क्योंकि दीवार वगैरह सब अच्छे से मैंने झाड़ू लगा दी थी, जाले वाले थोड़े बहुत साफ़ कर दिए थे। और ये बन रहा है मेरा दोपहर का लंच, तो साथ में मैं लंच भी तैयार कर दूंगी काम करते करते बीच में ही, क्योंकि फिर दाल भी बनती रहेगी और चावल भी बनते रहेंगे एक साइड में, और बाकी के काम भी फिर मैं चढ़ा के अपनी दाल कर लूँगी। तो दाल मैंने छोंक दी, बस इसे ढक्कन लगा के रख दूँगी। साथ में मैं चावल भी बनने के लिए रख दिए, तो लंच भी तैयार हो जाएगा। और ये मेरा जो कपड़े मैं धो रही हूँ ना, ये स्वेटर था, तो ये गुड्डू के कपड़े थे जो कि इसे गर्म कपड़े पहनने थे ना वहाँ पे, तो वो लेके गया था। ये एक दिन ही पहनी थी इसने स्वेटर, तो फिर मैंने इजी में डाल के इसे भी साथ के साथ धो के डाल दिया। तो फिर जो हाथ से धोने के कपड़े थे ना, वो मैंने हाथ से धो दिए। और जो ये इसकी स्वेटर धो के लाई थी ना, उसी पानी से मैं फिर फर्श धो दूँगी, क्योंकि पानी भी ख़राब नहीं होगा। तो ये सारे मैं धुलाई कर दूँगी बस। और है ना, अभी नौ बजे होंगे, नौ साढ़े नौ के आसपास टाइम हो रहा होगा, जब तक तेजू भी आ गया था नीचे से। सो के उठते ही ना ये ऊपर आता है, तो ये भी मेरे साथ लगा हुआ है। बस यही काम था मेरा, धुलाई वुलाई करके फिर फुर्सत हुई थी मैं। मैंने सोचा पोछा लगाऊंगी, इससे अच्छा सारे में पानी डाल डाल के अच्छे से धुलाई कर दूं। पोछा लगाने में तो बहुत टाइम लग जाता और पोछे में ना रेत रेत आता पूरे में, बहुत ज़्यादा रेत मट्टी हो रही थी, इसलिए मैंने सारा अच्छे से धुलाई करके अच्छे से सुखा दूंगी पूरे में वाइपर लगा के।
वाइपर।
और काम भी ऐसे जल्दी हो जाता है, क्योंकि आज पूरे है ना दोनों रूम भी और पूरी बालकनी गैलरी सारी धोनी थी मुझे। रूम तो बल्कि मैंने थोड़े थोड़े से ही धोए, क्योंकि सामान रखा ना तो पूरे अच्छे तरीके से वो नहीं धुल पाता, तो जहाँ पे रह जाता ना वहाँ पे मैं पोछा लगा देती हूँ। बाकी मैं सारे में धो के मैंने वाइपर से पानी निकाल दिया और गर्मी है ना जल्दी से सूख भी जाता है। तो बस अब मेरा काम रह जाएगा नहाने का, बस पहले ये धुलाई कर दूँ। और ना पेड़ पौधों में भी पानी आके मैंने डाला, ऊपर वाले भी ना बिल्कुल सूख गए थे चार, और जो छत पे रखे थे ना सीधी धूप आती है उस वजह से वो ना मुरझाए मुरझाए से हो गए थे। आते ही उसमें भी पानी डाला, फिर इसको भी दाना दिया, चार दिन से वो भी भूखी थी। सबसे पहले हमने आके उनको ही दाना डाला पर बच गई। और कपड़े भी मेरे धुल गए, तो बस मैं इनको सुखा दूंगी, क्योंकि मैंने ना सुबह मशीन लगाई थी और पानी भी चला दिया था सुबह, तो मुझे ना दो टाइम मशीन लगानी पड़ेगी, रात को भी लगाऊंगी तब जाके कपड़े मेरे धुलने में आएंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा कपड़े हो रहे थे। दो बैग भर के लेके आए थे हम गंदे कपड़े, तो आज दो बार लगाऊंगी ना तब जाके ये कपड़े कहीं जाके धुलने में आएंगे। और तेजू भी बीच बीच में परेशान कर रहा है, ये साथ में लगा रहता है ना तो वो भी खेलता रहता है। बस धुलाई तो मैंने कर दी फर्श की भी और अच्छे से सारे में सुखा भी दिया। बच्चे पैर पैर कर देते हैं, बस ये एक साइड में नहीं बैठते ना, जब तक सूखता नहीं है तो फिर दोबारा हो जाता है। और फिर दोबारा मुझे पोछा लगाना पड़ा था, मैंने सारे में ना कपड़े सुखाने के बाद फिर एक बार और पोछा लगाया पूरे घर में, जब जाके कहीं सफाई हुई। और ये वाली आम भी ना हम मुक्तेश्वर से लेके आए थे, मुक्तेश्वर से नहीं हमने नैनीताल से ली थी आते हुए, क्योंकि नैनीताल नीचे आ गए थे ना, हम नदी में नहाए थे तो उसी के पास में पेड़ था ये बहुत बड़ा, उस पर बहुत मोटी मोटी आम्बियाँ लगी थी, पर ज़्यादा ऊंचे पे थी वो, तो साथ में मकान बना था ना तो इसलिए मैंने चढ़ के तोड़ ली। और कुछ इन्होंने सबने भी तोड़ी, वो जो पत्थर मार मार के तोड़ी ना तो कुछ तो ऐसे भी टूट गई, आधी मैंने ले ली थी और आधी मैंने सोनू को दे दी थी, मेरी बड़ी बहन को। तो मैंने सोचा या तो आम का अचार डाल लेंगे या फिर इसकी सब्ज़ी बना लेंगे।
और फिर मैंने क्या सोचा, चलो अचार डाल लेती हूँ, क्योंकि सब्ज़ी वगैरह तो जल्दी से कोई खाता नहीं है, खट्टी मीठी जो बनती है इसकी। तो मैं बस ये अचार के लिए ही काट रही हूँ, मैंने धो के अच्छे से और इनको ना सुखा लिया था चार घंटे के लिए, उसके बाद डाला था इसका अचार। और कोई कोई तो इसको पूरा रात भर ना भिगो के रखता है, जब जाके कहीं अचार बनाते हैं और फिर उसको उसमें डालते हैं हल्दी में और नमक के पानी में। ले, लेकिन मैंने ये नमक के पानी में नहीं रखी, सूखी काट के और फिर ऐसे ही थोड़ी देर पंखे की हवा में सुखा दी थी। और मैंने ना जल्दी काट के रख दी थी ये, क्योंकि पीली सी पड़ पड़ रही थी ना अंदर से आप लोगों को दिख रही है, तो मैंने यही सोचा कहीं ये सारी पीली ना पड़ जाए, इन्हें रख दूँगी तो। तो फिर पहले ही इसको ना काट के रख देती हूँ और फिर अचार डाल दूँगी। मसाला मेरे पास रखा ही था पिसा हुआ, तो वही इसमें मिक्स करना बस। और मैंने अचार ना फ़र्स्ट टाइम डाला था आम का, तो देखते हैं कैसा बनेगा। और आज मैं एडिटिंग कर रही हूँ ना, वैसे बन भी चुका और मैंने खा के भी देख लिया, टेस्ट करके बहुत टेस्टी बना, अच्छा बना है। और ना एकदम गल भी गया अच्छे से, पक मतलब जो गल अचार गलाना बोलते हैं ना, जो अच्छे से उठ जाता है मतलब अचार उस तरीके से हो गया। तो और मसाला सब सारी चीज़ मतलब इक्वल डली है, ज़्यादा तेल में मैंने इसे बनाया है। और जिनको अचार आता ना वो तो बहुत अच्छे से डाल लेते हैं, मैं तो फर्स्ट टाइम आम्बी का अचार डाल रही हूँ। और सबके मैंने ना, मैं सोच रही थी पहले तो वीडियो देख लूँ यूट्यूब पर, फिर मैंने सोचा कोई बात नहीं, थोड़ी सी आम्बी डलेगा डल जाएगा, डाल के देख लेती हूँ।
और बहुत तरीके होते हैं अपने अपने डालने के।
तो जैसे मुझे समझ आता ना, शुरू से देखते आ रहे हैं उसी तरीके से मैं अचार डाल रही हूँ। तो कई बार क्या होता है, रात को पूरी रात भी सुखा सकती थी मैं इनको, पानी में भिगो के भी निकाल सकते थे नमक के और हल्दी के पानी में। फिर मैंने डायरेक्ट ही डाल लिया। तो अब मैंने इसमें नमक हल्दी मिर्च मिला लिया, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ना एक दो आम भी ऐसी हो रही थी जो कि थोड़ी सी अंदर से गीली सी थी, तो वो मैंने निकाल दी, कहीं अचार ख़राब ना कर दे। तो बस मैंने इसमें मसाला भी डाल लिया अचार का और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। साथ में इसमें डाल लिया थोड़ा सा तेल, तेल डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे और फिर इसको बाद में जार में भर के रख दूँगी कांच वाले। और अचार भी डल गया, इसे बाहर रख देते हैं। अचार ना डालने के बहुत तरीके होते हैं सबके अपने अपने, जैसा मुझे आया मैंने डाल दिया, इसे बाहर रख दूँगी एक दो दिन के लिए।